नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम। आज हम जानेंगे बूंद बूंद से भरता है सागर। एक आदमी समुद्र तट पर चल रहा था। उसने देखा कि कुछ दूर पर एक युवक ने रेत पर झुककर कुछ उठाया और आहिस्ता से उसे पानी में फेंक दिया। उसके नज़दीक पहुँचने पर आदमी ने उससे पूछा, और भाई, क्या कर रहे हो? युवक ने जवाब दिया, मैं इन मछलियों को समुद्र में फेंक रहा हूँ। लेकिन इन्हें पानी में फेंकने की क्या ज़रूरत है? आदमी बोला। युवक ने कहा, ज्वारा का पानी उतर रहा है और सूरज की गर्मी बढ़ रही है। अगर मैं उन्हें वापस पानी में नहीं फेंकूँगा तो ये मर जाएँगे। आदमी ने देखा कि समुद्र तट पर दूर दूर तक मछलियाँ बिखरी पड़ी थी। वह बोला, इस मीलों लंबे समुद्र तट पर न जाने कितनी मछलियाँ पड़ी हुई है। इस तरह कुछेक को पानी में वापस डाल देने से तुम्हें क्या मिल जाएगा? इससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा? युवक ने शांत से आदमी से बात सुनी। फिर उसने रेत पर झुककर एक और मछली उठाई और उसे आहिस्ता से पानी में फेंक कर वह बोला, आपको इससे कुछ मिले ना मिले, मुझे इससे कुछ मिले ना मिले, दुनिया को इससे कुछ मिले ना मिले, लेकिन इस मछली को सब कुछ मिल जाएगा। एक छोटा सा प्रयास अनेकों का भविष्य सदा के लिए बदल सकता है। छत्रपति वीर शिवाजी, महाराणा प्रताप और बंदा बैरागी जैसे महान क्षत्रियों का जीवन भी कुछ ऐसा ही था। छत्रपति शिवाजी महाराज ने छोटे छोटे पहाड़ी किलों को जीतकर बीजापुर रियासत का हिला दिया। छत्रपति शिवाजी महाराज का प्रताप इतना बढ़ा कि एक दो शताब्दी पुरानी मुगलिया सल्तनत के शासक औरंगज़ेब की रातों रात नींद उड़ा गई। अपनी छेप मिटाने के लिए औरंगज़ेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज को पहाड़ी चूहा तक कहा डाला, मगर वीर शिवाजी महाराज बन हिंदुओं के हृदय सम्राट बन गए। छत्रपति शिवाजी महाराज का प्रयास आरंभ में छोटा था, मगर समय के साथ उनके महान पुरुषार्थ ने भारतीय इतिहास में अपनी विशेष पहचान बनाई। जब सारा राजपूताना अकबर की अधीनता स्वीकार कर रहा था, तब स्वाभिमानी और वीर महाराणा प्रताप से यह अत्याचार सहा न जा, न गया। उन्होंने सोने के बर्तन में पान की पीक थूकने वाले मुगलों की अधीनता और महलों में विश्राम को त्याग कर जंगल में पत्थर के बिस्तर और घास की रोटी खाना स्वीकार किया, मगर मुगलों की गुलामी स्वीकार नहीं की। महाराणा प्रताप के पुरुषार्थ से चित्तौड़गढ़ एक बार फिर से स्वतंत्र हुआ। महाराणा प्रताप का प्रयास आरंभ से छोटा था, मगर समय के साथ उनके महान पुरुषार्थ ने भारतीय इतिहास में अपनी विशेष पहचान बनाई। वीर बंदा बैरागी ने जब गुरु गोविंद सिंह के मुख में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार को सुना तो उन्होंने महंत चोला छोड़ लौह कवच धारण कर लिया। अपनी तलवार से गुरु पुत्रों की हत्या का न केवल बदला लिया, अपितु पूरे उत्तर भारत में इस्लामिक आतंक की आतंक की लहर को रोक दिया। वी, वीर बैरागी के पुरुषार्थ से हिंदुओं को राहत की सांस मिली। वीर बैरागी का प्रयास आरंभ से ही छोटा था, मगर समय के साथ उनके महान पुरुषार्थ ने भारतीय इतिहास में अपनी विशेष पहचान बनाई। उन्नीस सौ उनचालीस में आर्य समाज ने हैदराबाद के निजाम के विरुद्ध सत्याग्रह किया। हैदराबाद हैदराबाद रियासत में हिंदुओं के धार्मिक अधिकारों का शरिया का नाम पर अतिक्रमण किया जा रहा था। हिंदुओं को मंदिर बनाना, शोभा यात्रा निकालने, व्रत त्योहार, शादी करने पर प्रतिबंध था। ऐसे में आर्य समाज द्वारा इस अत्याचार के विरुद्ध आंदोलन किया गया। सभी ने कहा, आर्य समाजियों का दिमाग खराब हो गया है जो संसार की सबसे घनी रियासत से टक्कर ले रहे हैं। अहिंसा के पुजारी महात्मा गांधी ने भी आर्य समाज एक आंदोलन का विरोध किया। अंत में विजय आर्य समाज की हुई। आर्य समाज के प्रयासों से हैदराबाद आगे चलकर भारत का भाग बना। इतिहास में ऐसे अनेक उदाहरण आपको मिल जाएँगे। जब एक छोटा सा प्रयास इतिहास की दिशा बदल देती है। आज इस्लामिक आतंकवाद विश्व के समस्त देशों को चुनौती दे रहा है। भारत भी उन देशों में से एक है। भारत के कुछ युवा आईएसआई में शामिल हो चुके हैं। वह दिन दूर नहीं जब दूरगामी परिणाम सामने आएगा। ऐसे में हर राष्ट्रवादी हिंदू का प्रयास यही होना चाहिए कि इस आतंकवादियों का सामना किया जाना चाहिए। प्रयास चाहे वह छोटा ही क्यों ना हो, मगर उसकी अपनी महानता है।
इंटरनेट, सोशल मीडिया, सामान्य चर्चा, स्कूल, कॉलेज, व्यवसाय स्थान, सफ़र करते जहाँ भी मौका मिले इस्लामिक आतंकवादियों की भर्त्सना विरोध अवश्य करें। इससे न केवल जन चेतना का प्रचार होगा, अपितु अनेकों के जीवन भी बदलेंगे। वह दिन भी आएगा जब देश के मुस्लिम भाई भी आईएसआई के विरुद्ध आवाज़ बुलंद करेंगे। तो जितने युवा भाई हैं उनसे प्रार्थना है कि आप सत्य मार्ग में चलें। सत्य के बरोबर तप नहीं, सत्य बरोबर तप नहीं, झूठ बरोबर पाप नहीं। सत्य से बड़ा कोई तप नहीं है और धर्म से बड़ा कोई कर्म नहीं है। तो अपने हिंदू धर्म को बचाने के लिए एवं अपनी भारतीय संस्कृति को बचाने के लिए हिंदू युवा जागृत हों। हिंदुओं में अथाह युवा वर्ग में अथाह शक्ति होती है जो कि अच्छे कर्मों में समय का निर्वहन करना चाहिए, सत्कर्म करने चाहिए। जितना हो सके अच्छे कर्म करें। अपने आसपास अगर कोई मंदिर है छोटा सा तो अगर उसका जीर्णोद्धार करना है तो वो करें और जितना हो सके अपने आसपास के वातावरण को अच्छा बनाएं। जय श्री राम।